इमांचल के नीजी स्कूल शिक्षा कम और आमदनी पर जादा ध्यान दे रहे हैं अगर नीजी स्कूलों को शिक्षा की दुकाने कहें तो कोई अतिस योक्ती नहीं होगी क्योंकि ये शिक्षा की दुकाने पर तेक वर्ष विद्यार्थियों से मोटी एड्मिशन फीस किये गए हैं सुनेहरी भविश्य के खातिर परिजन स्कूल परिशाशन के आदेशों का विरोध नहीं कर पाते हैं और उनके सभी आदेशों को सिर्द जुका कर अनुपालना करते रहते हैं नीजी स्कूलों की इसी मनमानी को लेकर शिक्षा मंत्री ने सोलन में दौरे की द स्कूलों पर नकेल कसने के लिए जल्द ही रोड मैप त्यार किया जा रहा है ताकि एडमीशन बर्दी किताबों के नाम पर चलूट हिमाचल में चल रही है उस पर नकेल कसी जा सके उन्होंने कहा कि जल्द ही परदेशतरकार इसके लिए रेगुल्टी बोड का गटन करेग और इन्हें देखकर भी सकारात्मक कदम उठाने के परियास किये जा रहे हैं ताकि नीजी स्कूल अपनी मनमानी ना कर सके वहां पर बरदी के नाम पर या फीस के नाम पर ब्रेडिंग के नाम पर हर वर्ष जो है वो फीस बढ़ाई जाती है या पंटिकुलर दुकान से जो है समान लेने के लिए कहा जाता है इन सब बातों को लेकर के हम कोशिश कर रहे हैं कि एक रेगुलिटरी मेकेनिजम बने य लिए regulatory commission जो है बनाया गया है उसमें भी मैं बिधान सावा की select committee का member था जिस ने ये कानौर बनाया था लेकिन उसमें भी बहुत ज्यादा टीट नहीं है तो उसको भी हम जो है वो सशक्त बनाने चाहते हैं और साथ ही साथ से जो school है elementary या है education के institutions हैं उनके लिए भी कोई regulatory mechanism जो है वो बने उसको हम study कर रहे हैं हमारा प्रयास रहेगा कि इन पर जो है वो कोई ना कोई जो है नकेल कसी जाए ऐसा जो है mechanism चाहर करेंगे हम कानौन बनाने का प्रयास करेंगे ताकि इन सब चीजों पर जो है वो हम कोई जो है संग्यान भी दिए सकें और इन पर कोई ना कोई कंजा जो है वो कसा जा सकते हैं